हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत करता हूं फिर से हमारे नए यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं, हम अपने पशुओं को Curetrim bolus किस रोग में देते हैं, कब देते हैं, इसकी एमआरपी क्या है, इसकी डोज क्या है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। दोस्तों जो Curetrim होता है उसका साल्ट क्या होता है आप जान जाओ। दोस्तों साल्ट क्या होता है पहले मैं आपको ये बताता हूँ। दोस्तों बहुत सारे कंपनियों एक नाम से नहीं आती है, लेकिन लेकिन इनका जो साल्ट होता है वह सेम होता है। साल्ट से हम समझ सकते हैं हम किस किस रोग में इसे दे सकते हैं। दोस्तों जो Curetrim का साल्ट है वह है Trimethoprim और Sulphamethoxazole Tablets I.P है। दोस्तों यह किस रोग में हम देते हैं सबसे पहले हम आपको बताएंगे। दोस्तों अगर आपके पशु में डायरिया हो गया तो यह आपके पशु का डायरिया सही नहीं करेगा, लेकिन जिस कारण डायरिया हुआ होगा, जिस इन्फेक्शन के कारण, जिस इन्फेक्शन के कारण डायरिया पशु में उभरा होगा, उसी इन्फेक्शन को यह ख़त्म करता है। और ऑटोमेटिक जब इन्फेक्शन ख़त्म होंगे तो ऑटोमेटिक आपके पशु में डायरिया की समस्या नहीं आएगी, डायरिया की समस्या ख़त्म हो जाएगी। साथ ही साथ कभी-कभी आपने देखा होगा आपकी पशु को सांस लेने में अगर थोड़ी बहुत परेशानी हो रही है तब भी आप उसमें Curetrim अपने पशुओं को दे सकते हो। साथ ही साथ दोस्तों इस यह आप किसी भी रोग रूप रूप में दे सकते हो, किसी भी रोग में दे सकते हो। अगर आपकी पशु कम खा रही है, अच्छे से डाइजेशन नहीं हो रहा है, अच्छे से जुगाली नहीं कर रही है, तो दोस्तों यह करता क्या है, जो नेगेटिव बैक्टीरिया रहता है, यानी जो हमारे शरीर के लिए हानिकारक बैक्टीरिया रहते हैं, पशु के शरीर के लिए हानिकारक बैक्टीरिया रहते हैं, उनको यह जड़ से ख़त्म करता है। अगर बैक्टीरिया ही ना रहे तो पशु में रोग की समस्या भी नहीं आएगी। दोस्तों इसका क्या है, मुख्य रूप से जो भी इन्फेक्शन का कारण बनता है, जो भी बैक्टीरिया का कारण बनता है, जो भी नेगेटिव बैक्टीरिया रहते हैं, उनको ये जड़ से ख़त्म कर देता है, ताकि आपके पशुओं में कभी भी किसी भी प्रकार का रोग न आए, आपका पशु हमेशा हेल्दी रहे। अगर दोस्तों हम बात करेंगे इसकी एमआरपी की, तो इसकी एमआरपी होती है सौ रुपये और इसमें मिलेगा आपको बारह बोलस, एक पत्ते में चार बोलस, दो बोलस सुबह और दो बोलस शाम आपको देना होगा। दोस्तों यह किसी भी प्रकार की साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आप अपने गाभिन पशु को भी दे सकते हो, बिना गाभिन पशु को भी दे सकते हो। तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर आपके पशुओं में किसी भी प्रकार की समस्या हो तो आप हमारे वीडियो में कमेंट करना, हम आपके लिए पर्सनली वीडियो लेकर आएंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद हमारे प्यारे यूट्यूब फैमिली मेंबर।